हेलो Coder Army, कैसे हैं आप सब लोग? तो आई थिंक आप सब अपनी जिंदगी में मचा रहे होंगे। तो यार आज हम एक इंपॉर्टेंट टॉपिक पढ़ने वाले हैं जिसका नाम है Binary Search. ये क्वेश्चन मुझे पूछा गया था उबर के इंटरव्यू राउंड में। बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है ये, बड़ी बड़ी कंपनियां इससे डायरेक्ट क्वेश्चन आपसे पूछ रही होंगी। पर कई बार ऐसा होता है कि हमारे पास प्रॉब्लम तो आती है पर हम उसे पहचान नहीं पाते कि ये Binary Search की प्रॉब्लम है या नहीं है, और हम वहीं फंस के रह जाते हैं। लेकिन जो ये Binary Search की अब सीरीज होने वाली है, उसके बाद अगर आपके पास कोई भी किसी भी टाइप का क्वेश्चन आता है, आप यूं पकड़ लोगे कि ये Binary Search का क्वेश्चन है। अब आप में से बहुत सारे बच्चों का डाउट होगा कि Binary Search होता क्या है। मैंने कहा बात तो सही है, यहां पे हमें डायग्राम भी दिख रहा है। तो Binary Search को एक बार समझने की कोशिश करते हैं। अगर मैं आपसे बोलूं अभी तक हमने कौन सी सर्चिंग टेक्निक पढ़ी है, तो आप बोलोगे भैया अभी तक हमने लीनियर सर्च पढ़ा हुआ है कि मेरे पास एक एरे दिया हुआ होता है इस टाइप से, और इसमें कुछ एलिमेंट प्रेजेंट रहते हैं, इस टाइप से एलिमेंट प्रेजेंट रहते हैं। क्लियर? हाँ। मान लो मुझे इसमें वन को ढूंढना है, तो लीनियर सर्च क्या करता है, एक एक करके जाता है। पहले देखता है ये वन है, फिर इसको देखता है वन है, इसको देखता है वन है, उसको ये वन मिल जाता है, तो वो बोल देगा कि मुझे वन मिल चुका है। और इसकी टाइम कॉम्प्लेक्सिटी कितनी होती है लीनियर सर्च की? भैया इसकी होती है order of n time. Clear है? हाँ भैया क्लियर है। तो ये बेसिक एक ब्रूट फोर्स अप्रोच हो जाती है। क्लियर? हाँ भैया। अब मैंने कहा Binary Search कहां लगता है, पहले मैं उसको पकड़ूंगा कैसे। मैंने कहा अगर आपको Binary Search लगाना है तो कुछ भी डेटा आपको दिया हुआ हो वो पहले एक सॉर्टेड फॉर्म में होना चाहिए। जी हाँ, इसलिए मैंने आपको पहले सॉर्टिंग टेक्निक पढ़ाई थी। कौन सी? इंसर्शन पढ़ा दिया, सिलेक्शन पढ़ा दिया, बबल सॉर्ट पढ़ा दिया, अभी फ्यूचर में और भी पढ़ाएंगे। तो पहले हम सर्चिंग टेक्निक को देख रहे हैं। तो मेरा डेटा या तो सॉर्टेड ऑर्डर में होना चाहिए, या तो इंक्रीजिंग हो या वो डिक्रीजिंग हो, इन दोनों में से एक फॉर्म में मेरा डेटा होना चाहिए, तभी आपका Binary Search लग सकता है। अब जो Binary Search का जो टेक्निक है वो हमने उठाई है रियल वर्ल्ड से। कैसे भैया? मैंने कहा एक काम करते हैं, मेरे पास एक मान लो डिक्शनरी है, डिक्शनरी सबने देखी है? हाँ जी भैया देखिए। मैंने कहा इसमें आपको कोई वर्ड का मीनिंग ढूंढना है, मान लो आपको डेवलपमेंट ढूंढना है, तो मुझे पता है कि मेरी डिक्शनरी के अंदर अगर इसको मैं अज्यूम करूं, ये एक डिक्शनरी है, इसमें पूरा डेटा, ठीक, जो भी वर्ड का मीनिंग है वो एक सॉर्टेड फॉर्म में होगा। हाँ जी भैया होगा, क्योंकि पहले ए से वाले स्टार्ट होते हैं, फिर बी वाले होते हैं, फिर सी वाले होते हैं, अप टू जेड। तो जितने भी वर्ड हैं उन सब की मीनिंग इस डिक्शनरी के अंदर प्रेजेंट होती है। अब मैं वर्ड को फाइंड कैसे करता हूं, तो मैं सिंपल टेक्निक लगाता हूं। मान लो मुझे वर्ड डेवलपमेंट ढूंढना है, तो मैं क्या करता हूं, बीच से अपनी डिक्शनरी को ऐसे खोलता हूं। क्लियर है? हाँ। फिर मैं देखता हूं कि यहां पे लिखा क्या हुआ है। मान लो यहां पे जो पेज खुला वो पी नाम से है, तो मुझे पता है कि मुझे किस साइड को जाना पड़ेगा, लेफ्ट साइड को जाना पड़ेगा, तो मैं अब लेफ्ट साइड को जाता हूं।
फिर मैं उसे बीच से फिर से खोलता हूं। फिर मैंने देखा अरे अभी तो क्या आया मेरा, एच नाम से आया। मुझे किस नाम का ढूंढना था, डेवलपमेंट का, उसका क्या होता है डी। तो मुझे पता है कि अभी मुझे और लेफ्ट जाना है, तो मुझे मेरे पास जो ये पेज है इनका मैं आधा खोल देता हूं फिर से, ऐसे करके मैं जाता हूं। तो मान लो फिर मैंने आधा खोला तो मेरे को सी नाम का कुछ मिल गया कि सी वर्ड वाले आ रहे हैं। अब मुझे पता है मुझे किस साइड को जाना है, राइट साइड को, तो अब मैं राइट साइड को जाता हूं और ऐसे करके मैं अपने वर्ड की मीनिंग को ढूंढता हूं। क्लियर है? हाँ। तो इसमें मुझे क्या नहीं करना पड़ा, लीनियर सर्च नहीं लगाना पड़ा, एक एक करके मैं मीनिंग ढूंढ रहा हूं, ऐसे करके ऐसे करके ऐसे करके, एक एक पेज करके। तो आपको लग रहा है कि ये जो हमने स्ट्रेटेजी लगाई है ये एक एफिशिएंट स्ट्रेटेजी है, इससे मैं डेवलपमेंट वर्ड का मीनिंग जल्दी ढूंढ सकता हूं। हाँ जी भैया। तो मैंने कहा सेम काम हम यहां Binary Search की हेल्प से करते हैं जब हमारा कंप्यूटर का सिस्टम होता है। क्लियर है? हाँ भैया क्लियर है। मैंने कहा, उसने कहा था कि पहले ये सारा डेटा एक सॉर्टेड फॉर्म में होना चाहिए, तो मैंने इसको सॉर्टेड फॉर्म में लिख दिया 2 3 6 10 11, ऐसे करके आपकी Binary Search लगेगा इसमें। तो मैं देख पा रहा हूं मेरा एरे क्या है, सॉर्टेड है, है सॉर्टेड। हाँ। अब मान लो मुझे फाइंड करना है 10 को कि 10 कहां पे रखा हुआ है। क्लियर? हाँ। तो मैं कैसे ढूंढूंगा बताओ? मैंने कहा इतना बड़ा मुझे एरे दिया है, हाँ, तो मैं पहले क्या करूंगा, सीधे बीच वाले एलिमेंट पे कूदूंगा कि बीच में क्या रखा है। तो इसका बीच एलिमेंट ये हो गया, मिडिल एलिमेंट। हाँ, मैंने देखा यहां पे क्या रखा हुआ है भैया, 6 रखा हुआ है। मुझे क्या ढूंढना था, 10। तो आप खुद बताइए कि ये तो नहीं है 10, तो अब मुझे 10 किस साइड को मिलेगा, इस साइड को मिलेगा या इस साइड को मिलेगा, बताइए। क्योंकि मुझे पता है इधर जितने भी एलिमेंट होंगे वो सब 6 से छोटे होंगे और इधर जो भी एलिमेंट होंगे वो 6 से बड़े होंगे। तो मुझे किधर को ढूंढना चाहिए भैया, राइट साइड को। तो मैं बोलूंगा अब मैं इस वाले पार्ट में ढूंढने की कोशिश करूंगा 10 को। क्लियर है? हाँ। इस वाले पार्ट में मैंने सर्च ही नहीं किया। क्लियर है? हाँ। तो आधे पार्ट ऐसे हट गए, मुझे पता है इन पार्ट में मुझे अपने एलिमेंट को ढूंढना है। अब मेरे पास ये एरे है, ठीक, यहां से यहां तक। हाँ, अब इसका बीच कौन होगा, मिडिल वाला। भैया इसका तो मिडिल ही नहीं होगा, दो एलिमेंट है उनका मिडिल क्या होगा। मैंने कहा एक तो अज्यूम करना पड़ेगा कौन मिडिल होगा। तो मैंने बोला पहले वाले को हम मिडिल ले लेंगे, जैसे इसमें है तो इसमें मिडिल ये भी हो सकता है, ये भी हो सकता है, कोई भी हो सकता है, मतलब ये वाली लाइन होगी मिडिल। तो मैं बोलूंगा कि मैं इसको मिडिल मान लेता हूं। क्लियर? हाँ। तो मैं यहां पे गया, मैंने कहा ये इसका मिडिल है, इन दोनों में से इसका मिडिल ये है। अभी मैं आपको बताऊंगा कि मिडिल एलिमेंट हम ढूंढेंगे कैसे टेक्निकल। तो मैंने देखा यहां पे क्या लिखा हुआ है, 10। क्या लिखा हुआ है, 10। अब मुझे क्या ढूंढना था, 10। तो मैं कह सकता हूं कि यहां पे 10 एलिमेंट प्रेजेंट था। क्लियर है? हाँ जी भैया क्लियर है। अब भैया यार इसको ना थ्योरेटिकल वे में कैसे रिप्रेजेंट करेंगे। मैंने कहा ये मिडिल एलिमेंट वाली प्रॉब्लम भैया एक बार रिजॉल्व करके दिखा दीजिए मुझे। तो मैंने कहा मिडिल एलिमेंट ढूंढना, मिले कोई बड़ी बात नहीं होगी इसमें। तो मैं क्या कर लेता हूं, इसमें नंबरिंग दे देता हूं zero one two three four, clear. हाँ, मान लो मुझे मिडिल एलिमेंट ढूंढना है तो क्या होगा, मैंने कहा अभी तो मेरे पास पूरा एरे है यहां से यहां तक, क्लियर है, ठीक है, ये पूरे एरे को ले रहा हूं। तो मैंने कहा जो फर्स्ट एलिमेंट होगा उसका इंडेक्स और जो लास्ट एलिमेंट होगा उसका इंडेक्स, ठीक, और उसको अगर डिवाइडेड बाय टू कर दूं तो मुझे मिल जाएगा मिडिल वाले का इंडेक्स। तो इसका आंसर आया टू। तो मुझे देखना है सेकंड इंडेक्स पे, सेकंड इंडेक्स पे क्या क्या रखा हुआ है बताइए भैया, सिक्स रखा हुआ है। क्या चाहिए था मुझे, टेन चाहिए था, है नहीं है। तो मुझे पता है मेरा एरे अब किधर को ढूंढना है, मुझे इस साइड को ढूंढना है, क्योंकि जो टेन है वो सिक्स से बड़ा है। अब मुझे पता है मेरा एरे ये है, ठीक, उसका पहला एलिमेंट क्या है थ्री, लास्ट वाला फोर, इसको डिवाइडेड बाय टू कर दो, ऐसे निकालता ना मिडिल, हाँ three plus four seven divided by two कितना आएगा थ्री। तो अब मैं इस वाले इंडेक्स में ढूंढूंगा कि यहां पे टेन प्रेजेंट था या नहीं था। तो मैंने देखा यहां पे प्रेजेंट है, तो मैं यस बोल दूंगा कि भैया एलिमेंट प्रेजेंट था। तो क्या ये लॉजिक समझ आया मैं मेरे को मिडिल एलिमेंट निकालने का? हाँ जी भैया, यहां तक मुझे चमक रहा है। भैया दो चार एग्जाम्पल और करा तो, और एक थोड़ा बड़ा, मैंने कहा चलिए एक एग्जाम्पल आपके लिए और सॉल्व करते हैं। बहुत सिंपल सी टेक्निक है, बड़ा सा एक एरे ले लिया मैंने, एक दो तीन चार पांच छह, ये लीजिए, ठीक, इसमें डाल दिया मैंने तीन सात ग्यारह बारह सत्रह अठारह तेईस सत्ताईस उनतीस। मान लो मुझे ट्वेंटी सेवन को फाइंड करना है, ये मेरा काम है, क्लियर। इंडेक्सिंग इसके ऊपर होगी एरे के ऊपर, हाँ जी भैया क्लियर है यहां तक। हाँ, मैंने कहा पहली कंडीशन क्या होनी चाहिए Binary Search लगाने की, रिपीट करिए मेरे साथ कि भैया जो मेरे को डेटा दिया है वो सॉर्टेड फॉर्म में होना चाहिए। तो मैं देख पा रहा हूं यहां पे इंक्रीजिंग ऑर्डर में मेरा डेटा लिखा हुआ है, है तभी लग सकता है। अगर सॉर्टेड नहीं है तो उसमें आप Binary Search नहीं लगा सकते। चमक रहा है? हाँ जी भैया चमक रहा है। अब देखो सबसे पहले क्या काम होगा, मुझे क्या क्या ढूंढना है 27 को। तो मैं क्या करूंगा, मैं डिक्शनरी में क्या करता था, पहले बीच वाला देखता था ना, बीच वाला ऐसा खोलता था, तो इसमें भी बीच वाला एलिमेंट ढूंढने की कोशिश करूंगा। अभी मेरा एरे यहां से यहां तक है, ठीक, यहां से यहां तक, तो मैं क्या करूंगा zero plus eight divided by two, ठीक, तो मेरे को मिल गया फोर, कि फोर्थ वाले इंडेक्स में चेक करो। मैं यहां पे आया, क्लियर है? हाँ भैया क्लियर है। मैंने देखा यहां पर क्या लिखा हुआ सेवेंटी, मुझे क्या ढूंढना है ट्वेंटी सेवन, क्या ये बराबर है? नहीं है। तो मुझे ट्वेंटी सेवन किस साइड को मिलेगा बताइए, क्योंकि सेवनटीन से सारे बड़े एलिमेंट इस साइड को है और सेवनटीन से सारे छोटे एलिमेंट इस साइड को होंगे। चमक रहा है? हाँ, तो ये ट्वेंटी सेवन किधर को प्रेजेंट होना चाहिए भैया, राइट साइड में। तो मुझे पता है अब मुझे सिर्फ इस वाले पार्ट में अपने ट्वेंटी सेवन को ढूंढना है, इधर मुझे ढूंढने की जरूरत नहीं है। चमक रहा है? हाँ जी भैया चमक रहा है। अब मुझे इसमें ट्वेंटी सेवन को ढूंढना है, फिर से वही, मुझे पता है मेरा एरे यहां से यहां तक है, क्लियर? पहला वाला फिफ्थ होगा और लास्ट वाला एट्थ है, मुझे मिडिल वाला ढूंढना है। तो इसने क्या दे दिया? सिक्स दे दिया। चमक रहा है? हाँ जी भैया चमक रहा है। तो इसने क्या दिया मुझे? सिक्स दिया है। सिक्स इंडेक्स में चेक किया, क्या एलिमेंट रखा हुआ है भैया? ट्वेंटी थ्री। मुझे क्या चाहिए था? ट्वेंटी सेवन। तो मुझे पता है ये किधर को प्रेजेंट होगा भैया, इस साइड को प्रेजेंट होगा ना, ट्वेंटी सेवन तो बड़ा है। हाँ जी भैया। तो मैंने कहा अब मैं यहां से यहां तक सर्च करूंगा। क्लियर है? हाँ जी भैया क्लियर है। तो उधर को हम सर्च करते हैं, कहां से? यहां से लेके यहां तक। तो वहां पे क्या है? Seven plus eight divided by two equal to क्या आ जाएगा? सेवन आ जाएगा, मिडिल वाला ढूंढने के लिए। तो मैं यहां पे चेक करूंगा, यहां पे क्या लिखा हुआ है? ट्वेंटी सेवन। मुझे क्या चाहिए था? ट्वेंटी सेवन। तो मैं बोल दूंगा मुझे एलिमेंट मिल चुका है। तो बताइए ये टेक्निक आपकी समझ आई या नहीं आई? हाँ जी भैया आई है। तो मेरे पास जब भी एरे मुझे दे रखा है, मैं फर्स्ट वाला इंडेक्स और लास्ट वाला इंडेक्स डिवाइडेड बाय टू करूंगा और जो इंडेक्स आएगा उस पर एलिमेंट को ढूंढने की कोशिश करूंगा। अगर नहीं मिला, अगर जिस एलिमेंट को मैं ढूंढ रहा हूं वो बड़ा है जिस इंडेक्स में मैं प्रेजेंट हूं, तो मैं राइट साइड को जाऊंगा। अगर मेरा जो एलिमेंट मैं ढूंढ रहा हूं वो छोटा हुआ तो मैं लेफ्ट साइड को आऊंगा। यहां तक सिंपल है? हाँ जी भैया सिंपल है। यहां तक तो मुझे अच्छे से चमक रहा है। पर भैया इसका code कैसे लिखेंगे? अब शायद आपको यह भी पता चल रहा होगा कि सॉर्टिंग करके क्या फायदा होता है, क्योंकि मुझे पता है इसमें मैं जल्दी ढूंढ पा रहा हूं। क्लियर है? मैंने देखा, मैंने मुझे अगर सत्ताईस ढूंढना था तो मैंने थ्री स्टेप में ढूंढ दिया। थ्री स्टेप में कैसे? पहले मैं मिडिल में आया था, एक स्टेप वो हो गया था। जब मैं सेवनटीन के पास आया, सेवनटीन ने बोला इस साइड को होगा, फिर मुझे ट्वेंटी थ्री मिला था, सेकंड स्टेप वो हो गया। फिर मैं इस वाले एरिया में आया तो थर्ड स्टेप हो गया। तो मुझे मेरा आंसर तीन स्टेप में मिल गया। और अगर इसी में अगर लीनियर सर्च लगाता तो क्या लगता, यहां से ढूंढने की कोशिश करता, एक स्टेप, दो स्टेप, तीन स्टेप, चार, पांच, छह, सात, आठ, आठ स्टेप तक आपको लग सकते थे। इसमें सिर्फ तीन स्टेप पे आपका आंसर निकल गया। क्लियर है? हाँ। तो इसलिए मैं कह सकता हूं कि Binary Search थोड़ा बढ़िया होगा किससे, अपने लीनियर सर्च के मुकाबले। हाँ जी भैया बोल सकता हूं ना? हाँ भैया बोल सकता हूं। तो मैंने कहा अब इसको इंप्लीमेंट कैसे करेंगे, इंप्लीमेंटेशन पार्ट कैसा होगा भैया इसका? मैंने कहा बहुत ही सिंपल है इसका इंप्लीमेंटेशन पार्ट, अब हम उसको देखते हैं। चलो स्टार्ट करते हैं इसको। मैंने कहा मुझे एक एरे दे रखा है, इस साइड को एरे बना देता हूं। क्लियर? हाँ जी भैया क्लियर। ऐसे करके मान लो पांच साइज का ये दे रखा है, इसमें जीरो वन टू थ्री फोर ऐसे करके एलिमेंट दे रखे हैं, टू फोर सिक्स एट और टेन।
क्लियर? मुझे इस फोर को ढूंढना है। किसको ढूंढना है? फोर को। तो फोर को कैसे ढूंढेंगे हम लोग बताइए? अगर मुझे फोर को ढूंढना है तो कैसे मिलेगा? फिर से वही स्ट्रेटजी यूज करेंगे कि जीरो प्लस फोर, फर्स्ट मुझे पता नहीं यहां से यहां तक मेरा एरे अभी तक, हाँ तो फर्स्ट और लास्ट, ठीक, डिवाइडेड बाई टू, तो क्या आएगा? सेकंड। तो सेकंड इंडेक्स में जाओ और उसे ढूंढो। मुझे चाहिए था फोर, मुझे क्या मिला है? सिक्स। तो मुझे ये पता है कि वो एलिमेंट किधर को प्रेजेंट होगा, सिक्स से छोटा है फोर, तो फोर इधर को ही प्रेजेंट होगा। तो मैं आप किधर को आऊंगा? लेफ्ट साइड में। तो लेफ्ट साइड में मुझे कहां से कहां तक ढूंढना पड़ेगा? यहां से लेके यहां तक। क्लियर है? हाँ जी भैया। फिर से मैं वो start end zero plus one divided by two, क्या आया मेरे पास? जीरो आया। मैं जीरो इंडेक्स पे गया, मैंने कहा क्या ये फोर है, क्या ये फोर है? उसने कहा नहीं है। तो नहीं है तो मुझे पता चल जाएगा मुझे किस साइड को ढूंढना है, राइट साइड को। ठीक, तो अब मेरा एरे यहां से यहां तक मैं सर्च करूंगा। क्लियर है? हाँ जी भैया, यहां तक मुझे क्लियर है। अब मेरे पास ये ये भी वन ही है और इधर वाला भी वन ही है, उसका बीच वो खुद ही हो जाएगा। मैंने देखा यहां पे क्या लिखा है, फोर। अब मुझे क्या चाहिए था? फोर। तो मैं बोल दूंगा यस, मुझे मेरा एलिमेंट मिल चुका है। क्लियर है? हाँ। अब आते हैं इसके इंप्लीमेंटेशन पार्ट में, जो अभी मैंने आपको करके दिखाया। इसको अगर मैं थोड़ा सा पीछे कर दूं, इसको हम इंप्लीमेंट कैसे कर रहे होंगे? क्लियर? ओके, थोड़ा सा थोड़ा सा और हो जाओ, और हो जाओ, बस। अब देखो इसको स्टार्ट कैसे करेंगे। मैंने बोला जब हम स्टार्ट करेंगे तो इस वाले इंडेक्स को नाम दे देते हैं स्टार्ट, क्लियर, इसको नाम दे देते हैं एंड। ठीक, हाँ जी भैया। अब मुझे इसमें जब भी कुछ काम करना हो, पहला स्टेप मेरा ये होगा, पहले स्टेप में क्या करता हूं, मिड वाले एलिमेंट को ढूंढने की कोशिश करता हूं। तो मिड वाला मुझे ऐसे मिल जाएगा simply, start plus end divided by two. Clear है? क्लियर है? हाँ जी भैया। मुझे पता है इनिशियली स्टार्ट क्या है मेरा, जीरो के इक्वल था और एंड किसके इक्वल है, फोर के इक्वल। क्लियर? हाँ भैया। तो उसके बाद मैं सेकंड कंडीशन में क्या डालता हूं, जब ये मुझे मिड वाला मिल जाता है तो मैं क्या करता हूं, कंपेयर ही करता हूं कि क्या मेरा एरे ऑफ मिड, अगर मैं एरे नाम दे दूं उसे, एरे को, अगर मेरा एरे ऑफ मिड किसके बराबर आता है, जिस एलिमेंट को मैं फाइंड कर रहा हूं, मान लो की उसको नाम दे देते हैं और वो है फोर, अगर वो की के बराबर आ जाता है तो मैं क्या बोलता हूं कि मुझे मिल गया है, सी आउट गॉट इट। और अब मुझे आगे कुछ करने की जरूरत नहीं है, मेरे Code को यहीं स्टॉप कर दो। ठीक, अब मुझे आगे जाने की जरूरत नहीं है। अगर ये इक्वल टू इक्वल टू नहीं आए, क्या हो सकता है अगली कंडीशन, एल्स if. Else if में क्या बोलूंगा, अगर एरे ऑफ मिड, यही होगा आपका, अगर छोटा आता है किससे, की से, तो मैं किस साइड को ढूँढने की कोशिश करूँगा, किस साइड को, जाहिर सी बात है राइट साइड को। क्लियर है? मान लो ये मिड है, ठीक, मुझे टेन ढूंढना था, ये मिड है, मुझे टेन चाहिए था, तो टेन मुझे किधर को मिलेगा, राइट साइड को मिलेगा ना, तो मैं बोलूँगा राइट साइड में ढूंढूँगा, राइट साइड, राइट साइड में ढूंढो। क्लियर? हाँ। और लास्ट में एल्स में क्या आ जाएगा, एल्स को मैं आप इधर लिख देता हूं, इधर लिखूं, इसे थोड़ा सा छोटा करके लिखना पड़ेगा अगर मैं यहीं पे लिखता हूं उसे। और एल्स में क्या बोलूँगा कि की छोटा है मेरा किससे, एरे ऑफ मिड से, तब मुझे किस साइड को ढूंढना पड़ेगा, राइट साइड, लेफ्ट साइड को। क्लियर? हाँ जी भैया, ये मुझे क्लियर हो चुका है। यही होने वाले आपके स्टेटमेंट, ये तीन। क्लियर? हाँ भैया, लास्ट वाला समझ नहीं आया। मैंने कहा तीन कंडीशन होंगी, या तो वो बराबर होंगे, हाँ बराबर हो गए तो मिल गए, यहीं रोक दो। अगला क्या होगा कि मेरा जो मिड वाला एलिमेंट है वो क्या है, छोटा है किससे, जिसको मैं ढूंढ रहा हूं। मान लो जिसको ढूंढ रहा हूं वो टेन है, तो मुझे राइट साइड में जाना पड़ेगा। हाँ, और लास्ट कंडीशन क्या हो सकती है कि ये जो मिड वाला एलिमेंट है वो बड़ा है किससे, जिसको मैं ढूंढ रहा था चार को, तो किस साइड को जाना पड़ेगा, लेफ्ट साइड को, लेफ्ट साइड को। लिख दिया? हाँ जी भैया लिख दिया। अब मैं देखता हूं कि इसको हम इंप्लीमेंट कैसे कर रहे हैं। तो यहां तक तो हमने देख लिया प्यार से, हाँ जी भैया। अब इसको एक बार इंप्लीमेंट करके देखते हैं। क्लियर? मुझे पता है पहला स्टेप मेरा ये है mid equal to start plus end by two, तो मैं यहां यहां पे लिख देता हूं कि जीरो प्लस क्या फोर डिवाइडेड बाई टू। क्लियर? हाँ, इसका आंसर क्या आएगा, टू आएगा, यही आएगा ना। हाँ, तो मैंने सेकंड इंडेक्स पे जाके उसे ढूंढा, मैंने देखा वहां पे क्या रखा हुआ है, वही देखूँगा ना कि क्या six equal to equal to four है, उसने कहा नहीं है। फिर एल्स इफ, क्या मेरा सिक्स छोटा है मेरी की से, क्या सिक्स लेस देन फोर है, नहीं है। एल्स में क्या बोलेगा कि भैया लेफ्ट साइड चले जाओ। अब कहां चले जाओ, लेफ्ट साइड। तो लेफ्ट साइड में मैं ऐसे करके जाऊँगा कि मुझे इस साइड को आना है। अब लेफ्ट साइड में जाने का मतलब क्या है, जाने का मतलब क्या है लेफ्ट साइड में, अब देखो बहुत ध्यान से सुनना, मुझे पता है स्टार्ट यही होगा, है ना, लेफ्ट साइड में जाना है तो एंड को कहां पे पहुंचाना पड़ेगा, यहां पे पहुंचाना पड़ेगा कि स्टार्ट से लेके एंड तक। अब मुझे सिर्फ इस वाले पोर्शन में अपने डेटा को देखना है, यही तो बताना पड़ेगा उससे, है ना, यही तो बोल रहा हूं कि लेफ्ट में आ जाओ। क्लियर? हाँ भैया, कि मैं कह रहा हूं लेफ्ट में आप आ जाइए, सॉरी वो कह रहा है लेफ्ट में आप आ जाइए, तो लेफ्ट में मैं कैसे आ सकता हूं कि एंड को इसके बराबर बना दूं। क्लियर? तो यहां इसकी जगह मैं क्या ये लिख सकता हूं कि end equal to mid minus one, क्योंकि मुझे पता है ये मिड है।
तो ये क्या होगा, मिड माइनस वन होगा। तो एंड में क्या डाल दीजिए, मिड माइनस वन। जब मैं आगे जाके उसको सर्च करने की कोशिश करूंगा, ठीक, नेक्स्ट स्टेप में, तब मेरे लिए आसान होगा कि zero plus one divided by two, तो कितना आता है, जीरो। तो मैं उसके बाद टू पे ढूंढता। क्लियर है? हाँ जी भैया। तो end equal to mid minus one, क्योंकि मुझे इस वाले एरे पोर्शन में ढूंढना था, क्योंकि एरे का पोर्शन मुझे बताना पड़ेगा ना वो कैसे दिख रहा है। पहले इतना बड़ा था, स्टार्ट इसको बोला था, एंड इसको बोला, इतने बड़े में ढूंढना है, ठीक। अब मुझे पता चल चुका कि मिड वाला तो वो है नहीं, उससे छोटा ही है। अब मुझे इस, इस वाले एरे में ढूंढना है। इस वाले एरे में स्टार्ट तो सेम रहेगा, चेंज कौन होगा, एंड। तो एंड को क्या बना दिया, इसके इक्वल। और वो कैसे बनेगा, end equal to mid minus one. चमक रहा है नहीं चमक रहा है? मैंने बोल दिया कि भाई ये पोर्शन में वो होगा नहीं, सिर्फ इस पोर्शन में होगा, और इस पोर्शन में स्टार्ट ये रहेगा और एंड ये रहेगा। तो स्टार्ट में तो कुछ चेंज करने की जरूरत नहीं है, चेंज किसमें होगा, सिर्फ एंड में, क्योंकि एंड अभी इनिशियली फोर था और उसे क्या बनाना पड़ेगा, वन। तो वो कैसे बन सकता है, मैं मुझे पता है ये मिड है तो ये क्या होगा, मिड माइनस वन। ऐसे करके मैं लेफ्ट साइड में आया, चमक रहा है, हाँ जी भैया चमक रहा है। तो उसके बाद मैं फिर से दोबारा यही काम फिर से करूंगा जब तक ये मुझे मिलेगा नहीं। क्लियर? हाँ। तो मुझे पता है कि मेरे स्टार्ट की वैल्यू क्या है, जीरो हो गई है, और एंड की कितनी हो गई है, वन हो गई थी। क्लियर? फिर से वही चलाऊंगा कि zero plus one divided by two कितना आता है, जीरो। मैं गया यहां पे ढूंढा पहले, क्या two equal to equal to मेरे की के बराबर है, क्या two equal to equal to मेरे फोर के बराबर है, उसने कहा नहीं है। फिर मैं यहां पे आया, क्या मेरा टू लेस देन मेरे फोर से है, क्या टू लेस देन फोर है, उसने कहा है। तो उसने कहा बाबू राइट साइड में चले जाइए। किधर चले जाइए, राइट साइड में। उस मैं यहां पे इसका मिड था, हाँ जी भैया, तो यहां पे तो नहीं मिला, तो फोर किस साइड को मिलेगा, जाहिर सी बात है राइट साइड को मिलेगा, राइट साइड को मिलेगा, है ना। तो अब मेरा एरे किधर को मुझे देखना पड़ेगा, यहां से लेके यहां तक मुझे सर्च करना पड़ेगा। क्लियर है ना? हाँ जी भैया, मैं कह रहा हूं इधर को मुझे वो मिलेगा। जब मैं राइट साइड में जा रहा हूं, जब मैं राइट साइड में ऐसे इतने पोर्शन में ढूंढ रहा हूं, मुझे पता है एंड तो यही है, ठीक, तो स्टार्ट को ही मुझे यहां से यहां लेके जाना पड़ेगा, ठीक। तो स्टार्ट क्या हो जाएगा, इसको अगर मैं क्या बोलूंगा, फिर स्टार्ट को बोलूंगा मैं मिड प्लस वन। तो राइट साइड में जाने के लिए मुझे लिखना पड़ेगा start equal to mid plus one. यही तो कर रहा हूं, स्टार्ट को इस राइट साइड में जाना है तो start equal to mid plus one, left side में आना है तो end equal to mid minus one. ये चमक रहा है, हाँ जी भैया चमक रहा है। थोड़ा सा कंफ्यूजिंग सा लगा भैया, मैंने कहा एक बड़ा सा एग्जांपल लेते हैं, उससे ये थोड़ा और सिंप्लीफाई आपके लिए हो जाएगा। पहले उससे पहले इसको पूरा तरीके से सॉल्व कर लेते हैं। तो अब मुझे पता चल चुका है कि स्टार्ट की वैल्यू क्या हो गई है, वन हो गई है। क्लियर? फिर मैंने बोला one plus one divided by two equal to कितना आता है, वन आता है। मैं गया यहां पे।
क्लियर? मैंने कहा क्या four equal to equal to four है, उसने कहा है, गॉट इट, यहीं पे स्टॉप कर दो, मुझे मेरा फोर मिल चुका है। ऐसे करके मैंने अपने आंसर को निकाला। चमक रहा है? हाँ भैया चमक रहा है। थोड़ा थोड़ा आइडिया लगा होता क्या, एक बार थोड़ा सा बड़ा एग्जांपल लेंगे, थोड़े और अच्छे तरीके से समझ आएगा। मैंने कहा एक बड़ा सा एग्जांपल लेते हैं, इसको डिबग करते हैं। ठीक, हाँ भैया, दो चार पांच सात ग्यारह सत्रह अठारह उन्नीस तेईस पच्चीस तीस, और ऐसे करके इनके ऊपर इंडेक्सिंग होगी, ऐसे करके। क्लियर है? हाँ जी भैया क्लियर है। तो मैंने कहा यहां पे हम ढूंढने की कोशिश करते हैं। क्लियर? हाँ भैया। तो मैंने कहा मुझे ढूंढना है एलिमेंट इलेवन को, एलिमेंट इलेवन को मुझे ढूंढना है, की इलेवन को मुझे ढूंढना है। कैसे ढूंढेंगे, कैसे ढूंढेंगे? मैंने कहा वही सेम स्ट्रेटेजी, वही सेम Code जो मैंने पीछे लिखा था वो मैं यहां पे लिख देता हूं। क्लियर? तो मैंने वहां पे लिखा था, क्या लिखा था कि पहले जो स्टार्ट होगा उसको जीरो बना दो और एंड को क्या बना दो, एंड जो पूरा एरे यहां पे होना चाहिए, स्टार्ट और एंड। स्टार्ट ये हो गया, एंड वो हो गया, एंड इक्वल टू टेन। ठीक, अब मैं क्या कर रहा था, सबसे पहले मिड को ढूंढ रहा था, मिड में कौन सा एलिमेंट रखा है, तो मुझे पता है मिड को मैं ऐसे ढूंढ लूंगा फर्स्ट स्टेप में। तो start equal to start plus end divided by two. Clear? मुझे मेरा मिड मिल जाएगा। सेकंड में क्या होगा कि अगर मैं इसको एरे बोलूं, इफ एरे ऑफ मिड मेरे की के इक्वल आ जाए, दोनों अगर बराबर हो जाए तो क्या बोलूंगा, सी आउट गॉट इट, और यहीं स्टॉप कर दो उसे। अब आगे जब फाइंड करने की मुझे जरूरत नहीं है, गॉट इट, स्टॉप कर दो यहीं। हाँ जी भैया, अगर नहीं हुआ तो दो कंडीशन आएंगी, अगर दोनों बराबर नहीं है, या तो ये हो सकता है कि मेरा एरे ऑफ मिड, कौन, मेरा एरे ऑफ मिड क्या हो, छोटा, किससे, मेरी की से। क्लियर? तब मैं किस साइड में ढूंढता हूं, राइट साइड में। तो मैं इसमें क्या करूंगा, start equal to right side में जाना, जाने के लिए मिड प्लस वन, और एल्स में end equal to mid minus one. अब इससे हमें और अच्छे से समझ आएगा, इतना मेरा Code है। क्लियर है? मान लो मुझे की इलेवन को ढूंढना है, की इलेवन को ढूंढना है, कैसे करेंगे? सबसे पहले जीरो प्लस टेन, यहां से स्टार्ट होगा ना, zero plus ten divided by two, कितना आता है भैया? पांच। फिफ्थ इंडेक्स पे ढूंढो, फिफ्थ इंडेक्स पे आया, मैंने देखा क्या ये सत्रह और ये की बराबर है? नहीं है, नहीं है, तो ये वाली कंडीशन तो फॉल्स हो गई। अब इस पे चेक करूंगा, ठीक, क्या सत्रह लेस देन है ग्यारह से? नहीं है। तो अब लास्ट में क्या कहेगा? End equal to mid minus one, end equal to mid minus one. मुझे पता है ये मेरा मिड था, ठीक, स्टार्टिंग में ये एंड था और ये स्टार्ट था, ठीक। मुझे पता है अगर मुझे इलेवन चाहिए तो मुझे किस साइड को जाना पड़ेगा? लेफ्ट साइड में। तो लेफ्ट साइड में मुझे अब कहां से कहां तक ढूंढना पड़ेगा? यहां से लेके यहां तक। क्लियर है? हाँ जी। तो मुझे अपने एंड को यहां पे लाना पड़ेगा, यहां पे, कि मुझे यहां से लेके यहां से लेके यहां तक उस एलिमेंट को ढूंढना है, इसलिए end equal to mid minus one लिखा है कि end equal to mid minus one. Clear? End को मैंने इससे इनिशियलाइज कर दिया। स्टार्टिंग इनिशियली जीरो था और एंड अब क्या बन चुका है? फोर। क्लियर है? हाँ जी भैया क्लियर है। अब फिर से वही प्रोसेस, फिर से स्टार्ट, फिर से मैं ऊपर आऊंगा, start plus end divided by two. Start है मेरा जीरो, एंड है मेरा four. Zero plus four divided by two कितना बनता है भैया? टू आता है। सेकंड वाले पे गया, मैंने देखा यहां पे क्या लिखा है? फाइव रखा है। क्या आपका five equal to equal to eleven है? नहीं भैया। फिर मैंने देखा क्या फाइव मेरा छोटा है मेरे इलेवन से? उसने कहा है। तो अब वो कह रहा है कि स्टार्ट को कर दो मिड प्लस वन, ठीक। मुझे पता है वो ये अगर मेरा मिड है, हाँ जी मुझे पता है ये इलेवन के बराबर नहीं है, तो इलेवन मुझे किस साइड को मिलेगा बताइए? इस साइड को मिलेगा, इस साइड को मिलेगा? डेफिनेटली इस साइड को मिलेगा। तो मुझे पता है कि इनिशियली मैंने एंड मेरा यहां यहां से था, ठीक है, स्टार्ट यहां से था, अब मुझे यहां से यहां तक उसको ढूंढना है। क्लियर है? हाँ, जो ये इलेवन मुझे मिलेगा। तो इधर जाने के लिए क्या करना पड़ेगा? ये यहाँ ये इस वाले एरे में मुझे ढूंढने की कोशिश करनी है उसे। तो इस एरे का स्टार्टिंग क्या है? ये होगा। तो स्टार्ट इक्वल टू क्या लिखूंगा? मिड प्लस वन लिखूंगा, जाहिर सी बात है, क्योंकि मिड ये था, ये मिड प्लस वन होगा। हाँ जी भैया, तो इसलिए मैंने स्टार्ट को क्या कर दिया? मिड प्लस वन, तो वो क्या बन गया मेरा? थ्री बन गया। क्लियर है? हाँ, अब आपको शायद ये तीनों चीज क्लियर हो गई होंगी। अब फिर से वापस three plus four divided by two equal to क्या आया? थ्री आया। सेवन पे ढूंढने की कोशिश करिए, सेवन पे क्या सेवन इलेवन के इक्वल है? नहीं है। तो वो किधर को मिलेगा भैया? राइट साइड में, राइट साइड में मिलेगा ना। तो राइट साइड में इस वाले से जाते हैं हम, है ना, कि सेवन लेस देन इलेवन, वो कह रहा है स्टार्ट को कर दो मिड प्लस वन, स्टार्ट को कर दो मिड प्लस वन, ये मेरा मिड निकला था, मिड प्लस वन ये हो जाएगा, तो वो हो गया स्टार्ट भी क्या बन गया? फोर बन गया। क्लियर? अब four plus four divided by two क्या आया? फोर। फोर्थ वाले इंडेक्स में ढूंढो इलेवन है या नहीं, मैंने देखा इलेवन है, और इलेवन है तो मुझे क्या पता चल गया कि मुझे मेरा आंसर मिल चुका है। इस तरीके से मैंने ये चीज को एग्जीक्यूट किया। तो मैं क्या कर रहा था इसमें, मैं यहां से स्टेप फॉलो कर रहा था, फिर वापस आ जा रहा था। कब तक ये काम कर रहा हूं? जब तक मुझे ये मिल ना जाए।
यही कर रहा हूं? हाँ जी भैया यही कर रहे हो। अब मैंने कहा यार इसमें ऐसा भी तो हो सकता है कि वो एलिमेंट प्रेजेंट ही ना हो, वो एलिमेंट क्या ना हो, प्रेजेंट ही ना हो। तब मुझे पता कैसे चलेगा कि मुझे कब रुकना है? अभी तो मैं सिर्फ ये अज्यूम कर रहा हूं कि एलिमेंट प्रेजेंट रहेगा। अब मान लो जिस एलिमेंट को मैं ढूंढने गया वो एलिमेंट प्रेजेंट ही ना रहे तो क्या करूंगा उस केस में, उसको कैसे हैंडल करेंगे? चलो वो देखते हैं। तो देखते हैं यार इसको हम कैसे कर सकते हैं। यहां पे मुझे पता है कि यहां पे एक लूप बनने वाला है, ठीक, क्योंकि मैं प्रोसेस को बार बार रिपीट करे जा रहा हूं। तो वो लूप ब्रेक कब होगा, लूप ब्रेक की कंडीशन क्या होगी, हमें ये पता है कि ये स्टेप मैं फॉलो कर रहा हूं, बार बार ये स्टेप फॉलो कर रहा हूं, तो कहीं पे जाके तो लूप एंड होगा। तो लूप ब्रेक की कंडीशन क्या होगी वो हम इसको देखते हैं। एक एग्जांपल लेता हूं छोटा सा, क्योंकि एग्जांपल से जब हम सीखते हैं तो भैया फटाफट समझ आता है। एक दो तीन चार पांच चार छह दस बारह चौदह। मान लो मुझे एक एलिमेंट है वो है इलेवन, उसको ढूंढना है। मुझे पता है इलेवन इसमें प्रेजेंट नहीं है, क्लियर है? हाँ, अभी तक तो मैं उस एग्जाम्पल के लिए देख रहा था कि जहां पे एलिमेंट प्रेजेंट हो। अगर एलिमेंट प्रेजेंट ना हो तो मैं तो वो स्टेप फॉलो ही करता रहूंगा, बार बार ढूंढता ही रहूंगा, अब मुझे मिलेगा ही नहीं। तो वो कैसे कंडीशन होगी वो हम देखते हैं। मुझे पता है सबसे पहले मुझे क्या करना पड़ता है, ये जीरो वन टू थ्री फोर, मैं स्टार्ट को इधर लिख देता हूं। स्टार्ट इक्वल टू क्या है मेरा, जीरो है, और एंड इक्वल टू क्या है मेरा, फोर है, ठीक। पहले मुझे कहां जाना पड़ता है, मिड में। मिड के लिए किधर जाना पड़ता है, बीचों बीच में। Zero plus four divided by two कितना आता है, टू आता है भैया। क्लियर? हाँ जी भैया क्लियर। तो मैं यहां पे आ गया, मैंने देखा यहां पे क्या, क्या लिखा हुआ वैल्यू टेन लिखी हुई है, ठीक। तो किस साइड को प्रेजेंट होगा, किस साइड को प्रेजेंट होगा भैया, राइट साइड को, राइट साइड को, ठीक। मुझे पता है स्टार्ट यहां पे था और एंड यहां पे था, मुझे जाना है राइट साइड को, ठीक। तो क्या करता हूं राइट साइड जाने के लिए, मुझे पता है यहां तक तो मैं देख चुका हूं, अब मुझे यहां से स्टार्ट करते हुए यहां तक देखना है, तो अब मैं स्टार्ट इसको बना देता हूं। इसलिए जब भी हम राइट साइड को जाते हैं तो स्टार्ट को करते हैं mid plus one, two plus one, three, ऐसे करके। अब मुझे थ्री से लेके फोर के बीच में उसको ढूंढना है, ठीक। तो मिड कैसे निकलेगा, three plus four divided by two कितना आता है भैया, भैया थ्री आता है। क्लियर है? हाँ जी भैया क्लियर है। तो अब मैं, मेरा मिड ये हो चुका है क्योंकि मेरा एरे मुझे इसमें फाइंड करना है। क्लियर? हाँ। मैंने कहा थ्री में क्या, क्या इलेवन इक्वल टू इक्वल टू ट्वेल्व है? नहीं है। क्या नहीं है? नहीं है, बराबर नहीं है। क्लियर? हाँ। तो मुझे ये पता है कि इस साइड को तो प्रेजेंट हो नहीं सकता, ये वो है नहीं, तो वो किस साइड को होगा, जाहिर सी बात है लेफ्ट साइड को। किधर को? लेफ्ट साइड को, ठीक। लेफ्ट साइड में जाने के लिए क्या करता हूं मैं, end equal to mid minus one. तो इसको अगर मैं मिड माइनस वन कर दूं तो थ्री माइनस वन कितना आएगा, टू आएगा।
क्लियर? अब मेरा एंड यहां पे आ चुका है, मेरा स्टार्ट यहां पे है, एंड यहां पे। अब क्या वो एलिमेंट मुझे मिलने वाला है इसके बाद? नहीं मिलेगा, नहीं मिलेगा, क्योंकि स्टार्ट इधर जा चुका है, एंड इधर आ चुका है। अब वो एलिमेंट मुझे मिल ही नहीं सकता। तो मैं बोल दूंगा कि जब मेरा स्टार्ट, जब तक कंडीशन ऐसी होगी, जब तक मेरा स्टार्ट की वैल्यू क्या हो, less than equal to end हो, तब तक मैं अपनी प्रोसेस को फॉलो करूंगा जो मैंने वहां पे स्टेप्स लिखे थे। ठीक, ब्रेक कब हो जा रहा हूं? जैसे ही मेरा स्टार्ट ग्रेटर देन एंड हो जा रहा है, मुझे अपने लूप को रोकना है, मुझे अपने लूप को रोकना है, जैसे ये कंडीशन हो जाएगी, वरना तब तक वो चीजें फॉलो करते रहो जो मैंने आपको स्टेप दिए हैं। यहां पे मुझे रुकना था तो इसके अपोजिट में मुझे चलना होगा। अगर स्टार्ट ग्रेटर देन एंड में मुझे रुकना है तो start less than equal to end में मुझे चलना होगा, बार बार वही स्टेप फॉलो करने होंगे। हाँ जी भैया, तो ये आपकी कंडीशन होगी लूप की। क्लियर? हाँ जी भैया क्लियर, क्योंकि मुझे पता है स्टार्ट यहां पहुंच चुका है, एंड इधर को आ चुका है, अब आपको नहीं मिलने वाला। स्टार्ट कहेगा कि वो एलिमेंट यहां से जब तक एंड नहीं मिलता तब तक वो ढूंढो उसे, एंड कहता है कि यहां से इधर को ढूंढो। तो क्या ये कभी मिल पाएंगे आपस में? नहीं मिल पाएंगे। जब मैं इनिशियली स्टार्ट यहां था, एंड यहां था, तब मैं कैसे ढूंढ रहा था कि यहां से वो एलिमेंट प्रेजेंट होगा और इधर को कहीं पे वो प्रेजेंट होगा, तो इनके बीच में कहीं ना कहीं वो प्रेजेंट हो सकता है। लेकिन जब मेरा एंड इसको क्रॉस कर गया, ठीक है, जब मेरा एंड की वैल्यू स्टार्ट से कम हो गई, तब मुझे पता है नहीं मिल सकता, वो मिल ही नहीं सकता, इसमें वो मिल ही नहीं सकता। जैसे कंडीशन हो गई उसके बाद लूप चलाने की जरूरत नहीं है। तो लूप चलने की कंडीशन क्या होगी? ये होगी while start less than equal to end, ये लूप चलाने की होगी। हाँ, तो जो स्टेप मैंने वहां पे लिखे थे वही स्टेप यहां पे फॉलो होंगे। तो बताइए अब आपको ये चमका या नहीं चमका? हाँ जी भैया चमक रहा है। तो मैंने कहा एक बार इसको पूरे तरीके से Code को यहां पे लिख देते हैं। तो मैं लिख देता हूं कि स्टार्ट को किससे इनिशियलाइज करता हूं मैं? जीरो से। एंड को किससे इनिशियलाइज करता हूं? लास्ट वाले इंडेक्स से। तो लास्ट वाले इंडेक्स n minus one. Clear है? हाँ। अब मैं लूप को स्टार्ट कर दूं कि वाइल जब तक मेरा start less than equal to end रहे तब तक मुझे अपने स्टेप्स को चलाना है। ठीक, सबसे पहले मिड एलिमेंट उसको ढूंढते हैं हम, तो वो क्या होता है? Start plus end by two. Clear? हाँ। अगर मेरा एरे का mid equal to equal to किसके बराबर हो जाए? की के बराबर। क्लियर है? हाँ। तो मैं बोल दूंगा मुझे मेरा एलिमेंट मिल चुका है। ठीक, सी आउट गॉट इट, ठीक, और लूप को कर दूंगा ब्रेक। इसके बाद अब आगे चेक करने की मुझे जरूरत नहीं है। मैं कह रहा था ना वहां पे मैंने स्टॉप लिखा था, अब इसके बाद लिखने की जरूरत नहीं है, तो वही ब्रेक कि लूप को ब्रेक करके बाहर आ जाओ, अब नहीं, नहीं चाहिए। एल्स if में तीन यही कंडीशन होंगी कि एरे ऑफ मिड क्या हो, मेरा लेस देन हो, मेरे किससे, की से।
सही बात है, मैं की को ढूंढ रहा हूं, वो बड़ा रहा है मिड से, तो किस साइड को जाना पड़ता है? राइट साइड को। राइट साइड को कब जाता हूं? जब भैया start equal to mid plus one, ऐसे मैं राइट साइड को चले जाऊंगा। एल्स में लेफ्ट साइड में आ जाओ तो n equal to mid minus one. बस ये मैं कर रहा था, अब मुझे अपना आंसर मिल जाएगा। और इस तरीके से मेरा वाइल लूप खत्म। इतना ही Code है Binary Search का, बस। आपको अगर ये Code लिखना आ गया तो भाई आप गूगल, उबर जैसी बड़ी बड़ी कंपनियां इजीली क्रैक कर रहे होंगे। अभी इसके थोड़े वेरिएशन आएंगे, वही आपसे पूछे जाएंगे, डायरेक्ट तो ये पूछेगा नहीं, है ना, थोड़ा घुमा के पूछेगा। बस आपको ये समझ आना चाहिए जो मैंने अभी आपको पढ़ाया है। चमक रहा है? हाँ जी भैया चमक रहा है। तो अब क्या इसकी हम टाइम कॉम्प्लेक्सिटी, स्पेस कॉम्प्लेक्सिटी की बात कर सकते हैं? हाँ जी भैया कर सकते हैं। Code तो हमें समझ आ चुका है। एक बार इसको फिर से अपने एंड से भी ड्राई रन करना ताकि आपको और अच्छे से समझ आए हर एक स्टेप पे। तो इसको अगर मैं टाइम कॉम्प्लेक्सिटी कैसे ढूंढेंगे इसकी, सिंपल है, बहुत सिंपल है। अगर मेरे पास एन साइज का एरे दे रखा है, जिन बच्चों ने टाइम कॉम्प्लेक्सिटी वाली वीडियो देखी होगी वो बच्चे इजीली इसकी कॉम्प्लेक्सिटी भी गेस कर लेंगे। ऐसे करते हुए चलता है। एन साइज का मेरा एरे, ठीक। सबसे पहले मैं क्या करता हूं, एन साइज का एरे रहता है, ठीक। फर्स्ट स्टेप में मैं क्या करता हूं, एन बाई टू, मतलब ठीक मिडिल वाले एलिमेंट में उसको देखता हूं, ठीक। यही तो करता हूं, एन साइज का एरे है मेरे पास, ठीक है। एक स्टेप मैंने यहां पे लिया, एक स्टेप मैंने यहां पे लिया, लिया नहीं लिया कि एन साइज का एरे मुझे मिडिल वाले एलिमेंट को वो एलिमेंट सर्च करना है, क्लियर है। वो एलिमेंट प्रेजेंट नहीं हुआ तो उसमें क्या करता हूं मैं, या तो मैं राइट साइड को ढूंढता हूं या मैं लेफ्ट साइड को ढूंढता हूं, यही करता हूं, यही करता हूं। तो उसके बाद मुझे मेरे पास एरे का साइज कितना बचेगा, अप्रॉक्स एन बाई टू बचेगा। मान लो मुझे राइट साइड को ढूंढना है तो मेरे पास एरे का साइज ये बचा है एन बाई टू। हाँ जी भैया, तो एन बाई टू साइज का एरे बचा है, फिर से उसमें मिडिल वाले एलिमेंट को ढूंढो। ढूंढने में कितना स्टेप लगेगा, एक ही स्टेप लगेगा, ठीक। मान लो वो मिडिल में प्रेजेंट नहीं हुआ तो या तो वो इस साइड को होगा या इस साइड को होगा, ठीक। एरे क्या बढ़ गया, हाफ हाफ में बढ़ गया, या तो इस साइड को होगा या इस साइड को होगा, ठीक। तो उसके बाद आपको क्या होगा, एन बाई फोर, इसी का हाफ, ठीक। वहां पे भी एक ही स्टेप लगेगा ढूंढने में। और ऐसा करते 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 आप कहां पहुंच गए, एन अपॉन टू की पावर के, और यहां पे भी आपको एक ही स्टेप लगने वाला है। क्लियर है, क्लियर है कि यहां पे जाके मुझे अपना एलिमेंट मिल गया फाइनली। इस वाले पे जाके, इस वाले पे जाके मुझे अपना एलिमेंट जिसको मैं सर्च कर रहा था वो मिल गया।
यहां तक चमक रहा है, हाँ। पहले मैंने यहां पे ढूंढने की कोशिश करी, नहीं मिला, फिर मैं एन बाई टू आधा हो जाएगा ना एरे, पहले मैं दस सौ साइज के एरे पे ढूंढ रहा था, ठीक, मैं मिडिल वाले एलिमेंट पे गया, मान लो मिडिल वाला एलिमेंट फिफ्टी है, वहां पे वो प्रेजेंट नहीं हुआ, तो अब या तो मैं राइट साइड वाले में ढूंढूंगा या लेफ्ट साइड वाले में ढूंढूंगा। अगर मैं राइट साइड में ढूंढ रहा हूं तो पचास एलिमेंट वहां प्रेजेंट होंगे, है ना, तो वो एन बाई टू, क्या मुझे सर पचास पे सर्च करना है, वहां पे भी प्रेजेंट नहीं हुआ, फिर मुझे पच्चीस एलिमेंट पे सर्च करना है, वहां पे भी नहीं हुआ तो बारह पे, फिर ऐसी छह, फिर ऐसे तीन, फिर लास्ट में कहीं पे आके तो मिलेगा। तो वर्स्ट केस में क्या हो सकता है कि लास्ट में जाके वो एलिमेंट मुझे मिला है जब मेरे एरे का साइज वन हो गया। ये भी हो सकता है कि नहीं मिले, ये भी हो सकता है नहीं मिले, दोनों केस पॉसिबल है, है ना। तो मुझे लास्ट तक उसे जाना पड़ेगा। तो लास्ट में क्या हो जाएगा, जब मैं लास्ट में पहुंच जाऊंगा मैं बोल सकता हूं कि ये यहां पे मेरे एरे का साइज वन रहा होगा। जब मैं लास्ट में उसको ढूंढने की कोशिश कर रहा हूं, जब एरे का साइज सिर्फ वन बचा है, बोल सकता हूं पहले सौ था, पचास हुआ, पच्चीस हुआ, बारह हुआ, छह हुआ, तीन हुआ, फिर एक। तो मैंने कितने सारे स्टेप फॉलो किए, पहले सौ से आया, फिर पचास आया, फिर फिर बारह आया, फिर छह आया, फिर तीन आया, फिर एक आया, ऐसी करके आया होऊंगा ना। हाँ, तो मैंने सारे स्टेप फॉलो कर लिए और लास्ट में जाके मुझे मिला है, लास्ट में जाके वर्स्ट केस के लिए ढूंढ रहा हूं, तो वहां पे एरे का साइज कितना रहा होगा, वन रहा होगा। तो मैंने इसके ऊपर लिख दिया। क्यों लिख दिया मैंने, देखो सिंपल है, सिंपल है, इसको मैं क्या ये लिख सकता हूं, एन अपॉन टू की पावर जीरो, टू की पावर टू, ऐसे ऐसे करते हुए एन अपॉन टू की पावर के लिख सकता हूं। हाँ जी भैया लिख सकते हैं, ठीक। जब मेरा ये जीरो था तो मुझे एक ही स्टेप में अपना आंसर मिल गया था, ठीक। जब इसकी पावर वन थी तो मुझे दो स्टेप पे अपना आंसर मिला था, ये वन और एक स्टेप एक्स्ट्रा, दो स्टेप में मुझे अपना आंसर मिला था। जब ये टू था तो मुझे तीन स्टेप में अपना आंसर मिला था, एक स्टेप, दो स्टेप, तीन स्टेप। बोल सकता हूं? हाँ भैया बोल सकता हूं। जब मैंने के स्टेप्स ले लिए तो मुझे मेरा आंसर के प्लस वन स्टेप पे मिल सकता है? हाँ जी भैया मिल सकता है, है ना। इतने स्टेप लगे होंगे ना। टाइम कॉम्प्लेक्सिटी क्या होती है कि कितने स्टेप्स आपने लिए हैं, कितने स्टेप अपने आंसर को ढूंढने के लिए आपने लिए हैं। जब आप लीनियर सर्च लगाते हो तो वहां पे भी यही ढूंढता हूं मैं, पहले स्टेप में नहीं मिला, दूसरे में नहीं मिला, चौथे में नहीं मिला, पांचवें में नहीं मिला, लास्ट में जाके मिला। तो वहीं से तो निकालता हूं मैं कि एन माइनस वन मेरी टाइम कॉम्प्लेक्सिटी हो गई, जिसको मैं एन लिख देता हूं, यही करता हूं। हाँ वही मैं यहाँ पे कर रहा हूं, वही सेम चीज। तो मुझे पता है कि मुझे के प्लस वन स्टेप पे अपना आंसर मिल, आंसर मिल जाएगा। वर्स्ट केस में लास्ट में जाके मुझे अपना आंसर मिला है, तो एन अपॉन टू की पावर के मैं उसे लिख सकता हूं। हाँ, जब उसका साइज कितना हो गया वन, कि वहां पे जाके मुझे वो एलिमेंट मिला है। क्लियर है? क्योंकि मैं साइज घटा रहा था ना, ये क्या है size, size of array, size of array, size of array, size of array. तो जब फाइनली उसका साइज वन बचा तब मैंने रोक दिया। अब इसको कैसे सॉल्व कर सकता हूं, एन इक्वल टू टू की पावर के लिख सकता हूं। हाँ, दोनों साइड लॉग ले लिया। अब शायद बहुत बच्चों के समझ आ जाएगा, के लॉग टू, ठीक, लॉग को उधर भेज दो तो के इक्वल टू क्या बन जाएगा, log n divided by log two, और ये बन जाएगा मेरा के इक्वल टू ये क्लियर है? हाँ जी भैया ये मुझे क्लियर है। तो मैं बोल सकता हूं कि मेरी टाइम कॉम्प्लेक्सिटी यही है जो के की वैल्यू आ रही है, ठीक। तो मैं बोल सकता हूं इसका आंसर ये होगा प्लस वन। हाँ, कांस्टेंट को इग्नोर मारो तो Binary Search की टाइम कॉम्प्लेक्सिटी क्या निकली, लॉग एन निकली भैया। ऐसे करके हमने निकाला, ऐसे करके हमने निकाला। मैंने आपको वहां भी बताया था जब हम लॉग वाली प्रॉब्लम सॉल्व कर रहे थे कि अगर आपका एलिमेंट ऐसे बढ़ रहा है वन फिर टू फिर फोर फिर एट फिर सिक्सटीन फिर थर्टी टू, क्लियर? तो मैं हमेशा इसको लॉग एन बोलता हूं जब डबल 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 करके बढ़ रहा है, ठीक है। वैसे ही जब वो घट रहा है, पहले थर्टी टू से सिक्सटीन हुआ, सिक्सटीन से एट हुआ, एट से फोर हुआ, फोर से टू हुआ, टू से वन, उसको भी मैं लॉग एन ही बोलता हूं। तो यहां पे क्या हुआ, मेरा एन साइज का एरे था वो एन बाई टू हुआ, फिर एन बाई फोर हुआ, फिर एन बाई एट हुआ, ऐसे चलते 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 फाइनली वन बन गया, ठीक। तो इस वन को ही मैं क्या बोला था, एन अपॉन टू की पावर, क्लियर? ऐसी घटा होगा ना, n n n by two, n by four, n by eight, up to up to one, ठीक। तो मैं देख पा रहा हूं ये टू की पावर को फॉलो करते हैं, तो ये वन जब इसका साइज बना होगा तो एन अपॉन टू की पावर के लिख सकता हूं उसे, हाँ। तो इन दोनों को भी मैंने आपस में कंपेयर किया, हाँ, इसलिए वो आंसर हमने निकाला। आई थिंक अब क्लियर होगा, क्योंकि एक स्टेप एक स्टेप एक स्टेप एक स्टेप, इन सारे स्टेप का सम कितना होगा वो मुझे निकालना था, यही तो निकालता हूं। अब वो मैंने यहां से डायरेक्ट निकाल दिया क्योंकि मुझे पता है इन सब का सम होगा के प्लस वन के बराबर। वैसे ही आप इसके लिए भी प्रेडिक्ट कर सकते हैं, one three nine twenty seven eighty one ऐसे करते करते टू फोर्टी थ्री, तो मुझे पता है इसका होगा log base three n. Clear है? हाँ जी भैया क्लियर है। मैंने कहा बेस्ट केस टाइम कॉम्प्लेक्सिटी कितनी हो सकती है आपके Binary Search की, बेस्ट केस में क्या हो सकता है आपके साथ? आप आपको इसमें क्या करना है भैया, एलिमेंट ढूंढना है। मैं एलिमेंट ढूंढने गया और वो मुझे पहली बार में मिल गया, पहली बार में बेस्ट केस, तो मैं बेस्ट केस अज्यूम करूंगा ना। मान लो आपके पास ऐसा एरे दे रखा है टू फोर सिक्स एट टेन, ये एरे आपको दे रखा है, बेस्ट केस कैसे निकलेगा? वो बेस्ट केस ये हो सकता है कि मुझे सिक्स को ढूंढने के लिए गए जीरो वन टू थ्री फोर, है ना, तो जीरो प्लस फोर कितना होता है टू, सेकंड इंडेक्स पे देखो मुझे सिक्स मिल गया, पहली बार में मुझे मेरा आंसर मिल गया। तो मैं कह सकता हूं बेस्ट केस में आपका आंसर ऑर्डर ऑफ वन होगा, पहले स्टेप में मुझे आंसर मिल गया, बोल सकता हूं हाँ। या फिर मैं इसको ओमेगा वन भी बोल सकता हूं, बोल सकता हूं हाँ। एवरेज केस क्या होगा? एवरेज केस ये आपको कैसे ढूंढोगे? एवरेज केस इसका होगा थीटा लॉग एन या फिर order of log n, average case भी उतना ही होगा।
कि एक बार में मिला, फिर दो बार में मिला, फिर तीन बार में मिला, फिर चार बार में मिला, उन सब का अगर एवरेज निकालोगे तो आपका आंसर यही आएगा। चमक रहा है नहीं चमक रहा है? हाँ भैया चमक रहा है। Binary Search भैया ऐसा कॉन्सेप्ट था जिसने मेरा दिमाग को थोड़ा हिला दिया। क्लियर है? हाँ जी भैया क्लियर है। तो चलो अब चलते हैं इसके Code के इंप्लीमेंटेशन पार्ट पे। चलिए अपना Code पार्ट लिखना हम स्टार्ट करते हैं। अब सबसे पहले हम एक एरे ले लेंगे, तो एरे में 1000 साइज का ले लेता हूं। ओके, अब यूजर को बोलता हूं तुझे कितने एलिमेंट उसके अंदर डालने हैं, तो सी इन एन। तो मैंने यूजर से पूछ लिया कितना एलिमेंट वो डालना चाहता है, तो यूजर से एलिमेंट्स डलवा देते हैं हम। तो for integer i equal to zero से i less than n i plus plus c in, सारे एलिमेंट्स को मैंने ले लिया यूजर से। ओके, अब उसको पूछते हैं कि तुम्हें कौन सा एलिमेंट को सर्च करना है। क्लियर? हाँ, तो एक इंटीजर की ले लेता हूं और बोल देता हूं कि किसको तुम्हें ढूंढना है, तो सी इन की, ये लीजिए, ये मैंने कर दिया। तो तीनों इनपुट मैं ले चुका हूं। थोड़ा इसको प्यार से ले लेते हैं कि C out enter the size of array. Clear? हाँ जी भैया क्लियर, कि कितने एलिमेंट वो जानना चाहता है। ठीक, या फिर इसको ऐसा भी लिख सकते हैं कि enter the number of element in array, थोड़ा ज्यादा अच्छा सेंस बनाएगा इन एरे। क्लियर? हाँ जी भैया अब क्लियर। अब यहां इसके बाद C out enter the elements, ये लीजिए, ये भी कर लिया। और लास्ट में सी आउट एंटर दी की, ये लीजिए। तो अब ये तीनों चीजों में इंप्लीमेंट कर चुका हूं। अब आज अब हम इसको इंप्लीमेंट करेंगे किससे? फंक्शन से। क्लियर? तो मैं Binary Search बना लेता हूं फंक्शन, और उसमें क्या क्या भेजना पड़ेगा, एक एरे भेजना पड़ेगा, उसका साइज भेजना पड़ेगा, और किस एलिमेंट को मुझे ढूंढना है उसको भेजना पड़ेगा। तो तीनों चीज मैंने उसको भेज दी है। ठीक, एक फंक्शन से मैं इसको एग्जीक्यूट कराऊंगा। अब फंक्शन क्या रिटर्न करेगा? इंडेक्स रिटर्न करेगा कि कौन से इंडेक्स में वो एलिमेंट प्रेजेंट है। अगर वो एलिमेंट किसी भी इंडेक्स पे प्रेजेंट नहीं होता है तो मैं चाहता हूं कि मेरा फंक्शन माइनस वन लेके मुझे दे। माइनस वन सिंपली ये बताएगा कि वो एलिमेंट प्रेजेंट ही नहीं है जिसको मैं ढूंढ रहा हूं। अगर प्रेजेंट हुआ तो उसका इंडेक्स वो मुझे रिटर्न करके दे देगा। तो वही मैं यहां पे प्रिंट करा रहा हूं। तो लास्ट में रिटर्न जीरो लिख देते हैं, एक अच्छी हैबिट। हाँ जी भैया, अब मैं यहां पे एग्जीक्यूट करवाता हूं इंट Binary Search. सबसे पहले मुझे पता है फंक्शन कॉल लगा है तो इंटीजर एरे इसने ले लिया। उसके बाद मुझे पता है साइज ऑफ एरे मैंने भेजा है और जिस की को मुझे ढूंढना है वो मैंने यहाँ पे ले लिया।
अब यहां पे सबसे पहले मेरे पास क्या क्या होना चाहिए, तीन चीजें होनी चाहिए, एक स्टार्ट, एंड और मिड, ये तीन चीजें मुझे बनानी पड़ेंगी। तो इनको मैं क्रिएट कर लेता हूं। स्टार्ट को किससे इनिशियलाइज करता हूं, जीरो से, एंड को एन माइनस वन से, है ना, लास्ट वाले इंडेक्स से, और मिड, मिड को अभी ऐसे ही रहने देते हैं, मिड को अंदर हम कर देंगे सॉल्व। अब मेरे पास ये आ चुका है। अब मुझे पता है ये मैं यहां पे मेरा लूप लगेगा। लूप की कंडीशन क्या है कि जब तक मेरा स्टार्ट जब तक लेस देन इक्वल टू रहे एंड तक, तब तक मुझे लूप को चलाना है। तो यहां पे क्या क्या चीज आएंगी, फर्स्ट तो ये आएगा मिड को फाइंड करो, ठीक। उसके बाद तीन कंपैरिजन होंगे, एक, दो और तीन। कौन कौन से, एक तो होगा कि अगर एरे का mid equal to equal to हो किसके बराबर, की के बराबर, एक तो वो रहेगा, है ना। और दूसरा कि अगर एरे का मिड लेस देन हो किसके, की से, और लास्ट में एरे का मिड ग्रेटर हो की से। यही तीन कंडीशन हो सकती हैं। हाँ भैया, यही तीन कंडीशन हो सकती है। तो वो मैंने यहां पे लिख दी, क्लियर। अब मिड को कैसे फाइंड करूंगा, तो मुझे पता है मिड इक्वल टू क्या होता है, start plus end divided by two, इस तरीके से मैंने लिख दिया, क्लियर। ऐसे करके मुझे मिड एलिमेंट मिल जाएगा। उसके बाद मुझे अगली कंडीशन लिखनी पड़ेगी, कौन सी, इफ एल्स वाली। इफ एरे का मिड किसके बराबर हो, इक्वल टू इक्वल टू की। अगर मुझे मिल गया मेरा एलिमेंट जिसको मैं ढूंढ रहा था, तो मुझे अपने आंसर में सीधा रिटर्न कर दूंगा इंडेक्स, और इंडेक्स क्या है उसका, मिड है। क्लियर है? हाँ, क्योंकि वो क्या रिटर्न करना है मुझे, इंडेक्स ही रिटर्न करना है ना, आंसर में इंडेक्स देना है, तो मैंने सीधा रिटर्न कर दूंगा मिड को। क्लियर? हाँ भैया। अगला, उसके बाद एल्स इफ सेम, अगर एरे का मिड छोटा आता है किससे, की से, तो वो किस साइड को प्रेजेंट होगा, राइट साइड को होगा, है ना। मिड वाला एलिमेंट को देखा मैंने, मैंने देखा वो छोटा है की से, तो की किस साइड में होगी, राइट साइड में होगी। तो राइट साइड में कैसे जाते हैं, स्टार्ट इक्वल टू बोलिए मिड प्लस वन, जी हाँ, इस तरीके से। और लास्ट में एल्स में क्या कर दूंगा, end equal to mid minus one, बस ये काम मैंने कर दिया। अब मान लो वो एलिमेंट इसमें प्रेजेंट नहीं था, ठीक है, मेरा वाइल लूप ब्रेक होके बाहर आ चुका है, वो एलिमेंट प्रेजेंट ही नहीं था, तो मुझे क्या रिटर्न करना पड़ेगा, माइनस वन, जी हाँ माइनस वन। अगर प्रेजेंट होगा तो वो यहां से दे देगा, अगर पूरे उसमें एरे में प्रेजेंट ही नहीं था तो जैसे ही वो लूप छोड़ के बाहर आएगा मैं रिटर्न माइनस वन कर दूंगा, ताकि उसे पता चल जाए कि ये एलिमेंट हमारे उसमें प्रेजेंट नहीं है। आई थिंक ये चमक रहा होगा सबको, हाँ जी भैया चमक रहा है। तो मैंने कहा रन कर लेते हैं। तो सबसे पहले इसने बोला enter the number of elements in array, तो मैं करता हूं छह एलिमेंट डाल देता हूं, ठीक। एंटर द एलिमेंट, तो टू, फोर, फाइव, एट, टेन और ट्वेल्व, ये मैंने सारे एलिमेंट डाल दिए हैं, छह के छह। कौन सी की को मैं ढूंढना चाहता हूं, मान लो मैं टेन को ढूंढना चाहता हूं, मैंने एंटर मारा तो मेरे को मेरे पास आंसर आ गया है क्या, फोर मेरा आंसर आ गया है। ये देखिए, इसको थोड़ा और बेटर वे में लिख सकते हैं ऐसे करके।
तो फोर्थ इंडेक्स में वो प्रेजेंट है, zero one two three four. Clear है? हाँ जी भैया क्लियर है। एक बार और रन करके देखें, देखते हैं। इस बार मैं सेवन साइज का एरे ले लेता हूं। क्लियर? हाँ, मैं इसमें एलिमेंट डाल देता हूं, two three four seven eight ten eleven, कितने हो गए? चार तीन सात, सात एलिमेंट हो चुके हैं। किस एलिमेंट को ढूंढना चाहता हूं? मान लो मुझे फोर्टीन को ढूंढना है, मैंने एंटर मारा तो उसने मुझे आंसर दे दिया माइनस वन। तो जो हमारा रिक्वायर्ड रिजल्ट हम ढूंढने की कोशिश कर रहे थे वो हमें आसानी से इसमें मिल गया। तो हमारी प्रॉब्लम स्टेटमेंट हमें क्लियर है। क्लियर ये है कि अगर वो एलिमेंट प्रेजेंट हुआ तो उसकी इंडेक्स को रिटर्न कर दो, अगर नहीं है तो माइनस वन को रिटर्न कर दो। माइनस वन ये शो करेगा कि वो एलिमेंट प्रेजेंट नहीं है। तो उसको हमने एक Binary Search फंक्शन बना के सॉल्व कर दिया। यहां से हमने फंक्शन कॉल लगाया और यहां पे उसको डिक्लेयर और डिफाइन किया हुआ है। अब अगर इसी प्रॉब्लम को हम ऑनलाइन कंपाइलर में एग्जीक्यूट करवाएं तो कैसा दिखेगा वो भी देख लेते हैं। ये हमारा लीट Code है। क्या है? लीट Code। यहां पे हमें इस प्रॉब्लम को रिजोल्व करना है। यहां पे इसने क्या दे रखा है? इसने हमें वेक्टर की फॉर्म में दे रखा है, एक नम्स, नम्स उसका नाम है, और इस टारगेट को मुझे फाइंड करना है। वेक्टर क्या होता है? वेक्टर भी हमारा एरे ही है। हम आगे क्लास में वेक्टर को कंप्लीट कर रहे होंगे। क्लियर? हाँ। अब हमने यहाँ पे ऑलरेडी Code लिखा हुआ है, इस ये भी सेम चीज ही यहाँ पे एक्सपेक्ट कर रहा है। अगर आप क्वेश्चन को ध्यान से पढ़ेंगे, ये भी सिंपल सा उसका इंडेक्स ही मांग रहा है। अगर इंडेक्स प्रेजेंट नहीं हुआ, वो एलिमेंट अगर प्रेजेंट नहीं है तो मुझे रिटर्न माइनस वन करना है। पूरा Code मेरा यही है जो मैंने यहाँ पे अभी आपको लिखा था। तो अगर मैं इसको कॉपी कर दूं, इसको कॉपी कर लेते हैं, यहां पे पेस्ट मार देता हूं, ये मैंने पेस्ट मार दिया, लेकिन वहां पे हमारे एरे का नाम ARR था, तो आप एक काम कर सकते हैं, इसका नाम चेंज करके ARR कर सकते हैं। ये टारगेट है जिसको मुझे ढूंढना है, तो इसको मैं की लिख देता हूं। ऐसा चेंज आप कर सकते हैं। क्लियर? हाँ भैया क्लियर। ऐसे चेंज आप कर सकते हैं, बिल्कुल एप्लीकेबल होगा। अब इसमें मुझे n गिवन था, n गिवन था, इसमें मेरे पास n गिवन नहीं है, तो उसको कैसे निकाल सकता हूं? उसको निकालना बहुत सिंपल है। N क्या है? साइज ऑफ एरे, तो मैं arr डॉट साइज करके उसका साइज निकाल सकता हूं। वेक्टर मुझे ये छूट देता है, ये बता देगा कि इसके अंदर कितने एलिमेंट प्रेजेंट है। चमक रहा है? हाँ भैया चमक रहा है। तो अब जो Code मैंने लिखा है उसको अगर रन करूं तो देखते हैं हमारा रिजल्ट क्या आता है। तो हमारे टेस्ट केसेस पास हो गए, इसको सबमिट करते हैं और हमारे सारे टेस्ट केसेस पास हो गए। अब देखो यहां पे जो टेस्ट केसेस थे वो उतने स्ट्रांग नहीं थे, ये एरर मार सकता था। क्लियर? ये हमें एक एरर मारता इंटीजर ओवरफ्लो का, उसने इसमें नहीं मारा, और वो मारता इस लाइन की वजह से, इस लाइन की वजह से। क्यों मारता वो अभी हम देखते हैं अपनी वीडियो में वापस जाके। अब हमने देखा यार start plus end divided by two कर रहा हूं तो मुझे एरर दे रहा है, और इस टाइप के एरर को हमें संभालना आना चाहिए। और उसने एक ऐसा क्यों दिया होगा?
ऐसे इसने मुझे कुछ एरर मारा है इंटीजर ओवरफ्लो का। ऐसा क्या क्यों हुआ होगा? मुझे पता है इंटीजर की मैक्सिमम वैल्यू कितनी हो सकती है, मैक्सिमम कितनी होती है, टू की पावर थर्टी वन माइनस वन इतनी होती है, है ना। अब मान लो इस, इसके पास मैक्सिमम वैल्यू है और इसके पास मान लो कुछ भी है, ठीक, मान लो टू की पावर थर्टी प्लस वन, स्टार्ट एंड की कुछ भी वैल्यू हो सकती है। जब मैं इनको ऐड करूंगा, ऐड करूंगा तो जाहिर सी बात है वो एक इंटीजर के अंदर स्टोर नहीं हो पाएंगे। इंटीजर के अंदर थर्टी टू बिट का मैक्सिमम नंबर स्टोर हो सकता है। जब मैं इस मैक्सिमम वैल्यू को इसके साथ ऐड करूंगा तो एक बहुत बड़ी वैल्यू बनेगी जो इंटीजर के अंदर स्टोर नहीं हो सकती। क्लियर है? मान लो आपके पास ये, ये नंबर है दो बिट का, ठीक, इसके अंदर मैक्सिमम वैल्यू कितनी जा सकती है, zero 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 one one zero one one, यही चार वैल्यू इसके अंदर जा सकती है। क्लियर है? मैं बोलूं इसके अंदर फोर को स्टोर करा के दिखाओ, करा सकते हो फोर को इसके अंदर, इसके अंदर डाल सकते हो? नहीं डाल सकता, क्योंकि उसमें सिर्फ ये लास्ट के दो आ सकते हैं, ये वाला ओवरफ्लो हो जाएगा। और उसमें भी क्या किया मैंने कि वन जीरो और वन जीरो टू टू को ऐड करा तो उसका आंसर मुझे पता है फोर आता है, और उसी को मैं इसके अंदर स्टोर कराने की कोशिश कर रहा हूं, वो स्टोर हो पाएगा? नहीं हो पाएगा। वैसे यहां पे भी है। तो इस प्रॉब्लम को रिजोल्व कैसे करेंगे? मैंने कहा बहुत सिंपल है, बेसिक मैथमेटिक्स है। मुझे क्या करना है, मुझे यह पता चल चुका है कि मुझे ऐड डायरेक्ट नहीं करना, ऐड डायरेक्ट नहीं करना। मुझे पता वो उनके बीच का कोई एलिमेंट होने वाला, अगर मिड वाला होगा वो स्टार्ट और एंड के कहीं पे बीच में होगा, ठीक। इससे वो ओवरफ्लो हो जा रहा था क्योंकि लास्ट में मैं डिवाइड कर रहा था। मैंने कहा एक काम करता हूं, मुझे पता ये दिक्कत दे रहा ना, तो इसको ऐसा लिख सकता हूं कि start plus end minus start divided by two. दोनों चीज सेम है, दोनों चीज सेम है कि स्टार्ट ऐसे लिख दिया plus end minus start divided by two, दोनों चीज सेम है या नहीं है? हाँ भैया सेम है। तो भैया क्या ये ओवरफ्लो नहीं देगा? मैंने कहा ये नहीं देगा, क्योंकि स्टार्ट एक वैल्यू होगी, एंड माइनस स्टार्ट करूंगा तो एक छोटी वैल्यू आएगी, उसको आधा करूंगा तो और छोटी आएगी, और मिड वाला मुझे आंसर मिल जाएगा, क्योंकि मुझे पता है कि स्टार्ट यहां पे है और एंड यहां पे है। क्लियर है? तो मुझे पता है मिड यहां पे होगा। क्लियर है? हाँ। तो पहले मैंने इसको एग्जीक्यूट करा दिया कि एंड माइनस स्टार्ट कभी आपको ओवरफ्लो नहीं देगा, वो छोटी वैल्यू आएगी। जब डिवाइडेड बाय टू करूंगा और इसके साथ ऐड करूंगा तो मुझे मेरी मिड वैल्यू वाली वैल्यू मिल जाएगी। चमक रहा है? हाँ। क्या इसकी जगह मैं ये भी लिख सकता हूं कि end equal to, sorry mid equal to, ये भी तो लिख सकते हैं, एंड प्लस लिख सकते ही हैं दोनों चीजें। हाँ भैया ये भी लिख सकते हैं, आप दोनों में से कुछ भी लिख सकते हैं। जब आप आगे जाओगे, जब हम बड़े बड़े क्वेश्चन कर रहे होंगे मर्ज सॉर्ट वगैरह, वहां पे आपको इसी को लिखना पड़ेगा, ये वाला एरर मारेगा आपका, ये वाला।
आपका आंसर गलत आएगा, जबकि दोनों चीजों सेम है। वो मैं जब हम मर्ज सॉर्ट वगैरह पढ़ेंगे तब मैं आपको वो चीजें बता रहा हूं, पर अभी के लिए हम इसको देखते हैं। आप दोनों में से यहां पे कोई भी यूज कर सकते हो। चमक रहा है? हाँ जी भैया चमक रहा है। हमें ओवरफ्लो की कंडीशन समझ आ गई, हाँ। चलो अब Code पार्ट पे चलते हैं। तो हमने देखा कि वो क्यों एरर मार सकता था, तो उसको सही करने का सबसे बेस्ट तरीका क्या है कि उसको ऐसा लिख दो, start plus end minus start divided by two. देखो यहां पे तो वो चल गया, पर ऐसा नहीं होगा कि हमेशा वो चलेगा। आगे आप जब और क्वेश्चन को सॉल्व करोगे वहां पे वो एरर मारेगा। तो हम ये चाहते हैं कि अभी से हम उस हैबिट को अच्छी बनाते हुए चले, मिड को हम ऐसे करके ऑब्टेन करते हुए चले। अब मैं अगर इसे सबमिट करता हूं तो ये बिल्कुल प्यार से आराम से चल रहा होगा। तो देखो बिल्कुल प्यार से ही एग्जीक्यूट हो गया। तो I think ये Binary Search का Code आपको समझ आया होगा। चलो वीडियो में वापस चलते हैं। I think आज का वीडियो में आपको बहुत मजा आया होगा, Binary Search हम कैसे इंप्लीमेंट करते हैं। अब मैं आपको बोल रहा हूं कि आपका एक एरे जो आपका होमवर्क होने वाला है, ठीक, आपको इसका Code लिखना है कि आपके पास एरे दे रखा है ऐसे करके, अब वो डिक्रीजिंग ऑर्डर में, इसमें आपको Binary Search लगाना है। इसमें अब उसके Code में कुछ ना कुछ चेंज होगा, होगा नहीं होगा। अगर मैं इसको स्टार्ट बोल दूं और इसको एंड बोल दूं, कुछ ना कुछ चेंज होगा कि नहीं होगा। ठीक, मान लो मुझे 28 ढूंढना है तो ये मिडिल वाला ये रहेगा, ठीक, क्या रखा है वहां पे 20 रखा है, मुझे किसको ढूंढना है, 28 को ढूंढना है, तो किधर को जाना पड़ेगा, लेफ्ट साइड में जाना पड़ेगा। तो थोड़ा सा Code में चेंज होगा। अगर आप इसको कर लेते हैं, इसको एग्जीक्यूट कर लेते हैं, तो समझ लो आपको Binary Search आ चुका है कि इसको इंप्लीमेंट कैसे करना है। रटना नहीं है, बस हमको समझना है, उसकी प्रोसेस को समझना है, वो कहना क्या चाहता है। तो I hope आज की वीडियो में आपको मजा आया होगा। अगर मजा आया, लास्ट तक देखा है, तो यार नीचे लाइक है वो दबा दो, हमें भी खुशी मिलती है, आपको भी मिल जाएगी। तो मिलता हूं आपको किसी नई वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।